हेलो दोस्तो आज हम आपको लेके आए हैं खोले वाले हनुमान जी के मंदिर जो कि राजिस्थान में जैपुर जिले में इस्तित है और यह एक प्राचीन मंदिर है जो कि प्राचीन दुर्ग शैली में बना हुआ है इस मंदिर की विशेषता ये है कि मंदिर में भगवान हनुमान जी की मूर्ती लेटी हुए ववस्था में है और यह मंदिर तीन मंजिलों में बना हुआ है खोले वाले हनुमान जी का ये मंदिर रामगर मोड की पास नेशनल हाइवे 8 से लगबग 2 किलोमेटर अंदर है दोस्तो आप मेरे पीचे देख सकते हो खोले वाले हनुमान जी तो अभी हम जा रहे हैं अंदर और करते हैं दर्शन चली चलते हैं अंदर दोस्तो इस मंदिर का एक दिल्चस्प इतिहास माना जाता है 60 के दशक में शहर के पूर्वी पहाडियों और जंगल के बीच की स्तिती होने के कारण कोई भी व्यक्ति इस मंदिर के अंदर नहीं जा पाता था अभी एक ब्रहमन ने इस निर्जन स्थान पर जाने का विचार किया वै इस मंदिर पर पहुँच गया मंदिर के अंदर ब्रहमन ने भगवान हनुमान जी की लेटे हुए अवस्था में विशाल मूर्ती देखी और इस नर्जन जंगल में भगवान को देख ब्रहमन ने यहीं मारूती नंदन श्री हनुमान जी की सेवा पूजा करनी शुरू कर दी प्राणांत होने तक उन्होंने वह जगे नहीं छोड़ी खोले वाले हनुमान जी के वे परमभक्त प्रहमड थे पंडित रादिलाल चैबे जी 1961 में पंडित रादिलाल चैबे ने इस मंदिर की विकास के लिए नर्वर आश्रम सेवा समीति की स्थापना की जब यह इस्थान नर्जन था तब पहाडों की खो़ से यहां भरसात का पानी खोले के रूप में बहता था इसलिए इस मंदिर का नाम भोले वाले हनुमान जी पड़ा भोले वाले हनुमान जी के मंदिर में सभी तोहार धूमधाम से मनाये जाते हैं अनुमान जहनती वर राम नौमी इस मंदिर का विशेश तुहार है जो की बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। देखे गणेश जी की मूर्तिय है यहां पर अधियो सारे मंत्र वगेरा लिखे बढ़े हैं इसना सुन्दर मंदिर है यह कि अधर क्या है पीने का पानी अधियो दोस्तों मंदिर में आके अलग ही फूल मिलता है अलग ही उड़जा मंदिय है यहां पर मंदिर के आसपास दाल बाटी चूर्मा की बड़ी अच्छी कुश्वा रही है यहां पर बहुत सारी रस होई है जहां पर पास दाल बाटी चूर्मा बंद हैं इसकी वीडियो में अलग से बनाओं तो भी जरूर आप देख लेना आपको मिल जाएगी मेरे चैनल देखें दोस्तों खोले वाले हम अजी पर रोप पर चल रहा है तो यह आदमी नहीं दिगरा शाएट ट्राइल के लिए चल रहा है कर दोस्तों रात में यह मंदर और भी खुश्पूरत लग रहा है इसमें लाइटिंग करी गई है तो और यह सुंदर लग रहा है कर दोस्तों कर दोस्तों रहा है